99% लोग नहीं जानते तिल का तेल खाने के फ़ायदों के बारे में। तिल का उपयोग करने के कई तरीके हैं, जिनमें तिल के तेल का इस्तेमाल भी शामिल है। यह कई औषधीय गुणों से भरपूर होता है, इस कारण इसे स्वास्थ्य के लिए लाभकारी कहा जाता है। तिल के तेल को त्वचा और बालों में लगाने के साथ साथ भोजन बनाने में भी उपयोग किया जाता है। यह तिल का तेल कुछ शारीरिक समस्याओं के लक्षणों को कम करने में भी मदद कर सकता है। तिल का तेल किस तरह से काम करता है जानने के लिए इस वीडियो को पूरा फॉलो कीजिए, जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो friends, welcome back to unique Tadka. आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ तिल का तेल खाने के तेरह बड़े फ़ायदों के बारे में और वीडियो के लास्ट में बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा फॉलो कीजिएगा जिससे कि पूरी जानकारी आपको मिल सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ला, लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Subscribe for more videos and bell icon को भी ज़रूर प्रेस करें। सबसे पहले बात कर लेते हैं तिल के तेल में क्या पाया जाता है, यानी कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं। तिल के तेल में भरपूर मात्रा में antioxidants, vitamin B, vitamin E, omega three, omega six fatty acid, polyunsaturated fat सहित कई एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं। ये हमारे हार्ट, लंग्स, इम्यून सिस्टम आदि के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। फ्रेंड, चलिए आइए अब बात कर लेते हैं til ke tel खाने के तेरह बड़े फ़ायदों के बारे में। नंबर वन, विटामिन ई का बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है तिल का तेल। तिल के तेल में टोकोफेरोल होता है, यह विटामिन ई का ही एक रूप है। इस वजह से तिल के तेल को विटामिन ई का बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। इसके अलावा इसमें टोकोफेरोल यानी विटामिन ई एंटीऑक्सीडेंट्स की तरह कार्य करता है, जो शरीर को फ्री रेडिकल से बचाकर कई बीमारियों के जोखिम को कम कर सकता है। बताया जाता है कि फ्री रेडिकल्स की वजह से शरीर में कैंसर सेल्स के बढ़ने व हृदय रोग को जोखिम कम हो सकता है। नंबर टू, मधुमेह से बचाव। तिल के तेल के फायदे डायबिटीज़ के स्तर को नियंत्रित करना भी शामिल है। एनसीबीआई के एक शोध के मुताबिक सफ़ेद तिल का तेल ब्लड ग्लूकोज को रेगुलेट करने और मधुमेह के नुकसानदायक प्रभाव को कम करने में मदद कर सकता है। इसी कारण से तिल के तेल के फायदे मधुमेह की समस्या से बचाव व राहत को भी गिना जा सकता है। नंबर थ्री, एंटीऑक्सीडेंट्स का एक बहुत ही अच्छा सोर्स माना जाता है तिल का तेल। एक शोध के अनुसार तिल का तेल सेसमोल और सेसमिनोल नामक तत्व से समृद्ध होता है। ये दोनों तत्व शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट्स की तरह काम करते हैं। एक अन्य शोध में जिक्र मिलता है कि एंटीऑक्सीडेंट्स प्रभाव से ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस, इस्केमिक हृदय रोग और डायबिटीज जैसी कई समस्याओं को दूर करने में मदद मिल सकती है। नंबर फोर, हृदय स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद।
हृदय को स्वस्थ रखने के लिए आहार में इस्तेमाल किए जाने वाले तेल की भी महत्वपूर्ण भूमिका हो सकती है। जी हाँ, तिल के तेल का उपयोग करने से हृदय को स्वस्थ रखा जा सकता है। तिल के तेल में एंटीऑक्सीडेंट्स प्रभाव होता है जो हृदय को सुरक्षित रखने में सहायक हो सकता है। साथ ही इसमें लिग्नेंस फाइबर का एक प्रकार भी होता है जिसे कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने के लिए जाना जाता है। तिल के तेल के फायदे में हृदय संबंधी जोखिम से राहत दिलाने को भी गिना जा सकता है। नंबर फाइव, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण। तिल के तेल के औषधिक गुणों में से एक एंटी इन्फ्लेमेटरी भी है। इसके एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रभाव के कारण तिल के तेल का इस्तेमाल शरीर की सूजन संबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए किया जा सकता है। सूजन शरीर के बाहरी और अंदरूनी दोनों भाग में हो सकती है, जिससे तिल के तेल का उपयोग करने से राहत मिल सकती है। अध्ययन के अनुसार तिल के तेल का उपयोग करने से हाथ पैर के ऊपरी या निचले हिस्से में भी लगी चोट के कारण होने वाले दर्द को भी कम किया जा सकता है। नंबर सिक्स, दर्द से राहत पाने के लिए एनसीबीआई के शोध के मुताबिक तिल का तेल दर्द से भी राहत दिलाने में मदद कर सकता है। तिल में के तेल में एंटी नोसिसेप्टिक यानी कि दर्द को कम करने वाला प्रभाव पाया जाता है, जो दर्द कम कर सकता है। इस कारण तिल का तेल उपयोग जोड़ों के दर्द को दूर करने के लिए घरेलू उपाय से लेकर दांत दर्द दूर करने के उपाय की तरह काम किया जा सकता है। रिसर्च में लिखा है कि मासिक धर्म सिंड्रोम, खरोंच और कटने के कारण होने वाले दर्द को कम करने में भी यह तेल सहायक साबित हो सकता है। नंबर सेवन, एनीमिया की समस्या को दूर करे। तिल का तेल एनीमिया के जोखिम को भी कम कर सकता है। एक अध्ययन के अनुसार तिल का तेल में मौजूद पॉलीअनसैचुरेटेड फैटी एसिड और फेनोलिक फाइटोकेमिकल्स एनीमिया से बचाव कर सकते हैं। नंबर एट, आंखों के स्वास्थ्य के लिए तिल का तेल खाने के फायदों में आंखों की समस्या को दूर करना भी शामिल है। इससे जुड़ी एक रिसर्च में लिखा है कि तिल का तेल मधुमेह नेत्र रोग यानी कि डायबिटिक रेटिनोपैथी यानी कि रेटिना में सूजन से जुड़े जोखिम को कम कर सकता है। एक रिसर्च के अनुसार तिल के तेल में मौजूद सेसमिन कंपाउंड रेटिना की सूजन को कम करने में प्रभावी हो सकता है। साथ ही इसके कारण होने वाले अंधेपन से बचाव करने में भी मदद मिल सकती है। नंबर नाइन, रक्तचाप का स्तर कम करे। तिल के तेल में मौजूद पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड रक्तचाप को कम करने के साथ ही उच्च रक्तचाप रोगी में इसके स्तर को बढ़ने से रोक सकता है। शोध के अनुसार साथ ही इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स प्रभाव vitamin E, unsaturated fatty acid भी रक्तचाप के स्तर को नियंत्रित रखने में मदद कर सकते हैं। नंबर टेन, अर्थराइटिस से राहत दिलाए। अर्थराइटिस की समस्या को गठिया के नाम से भी जाना जाता है। इस परेशानी को कम करने में तिल का तेल मदद कर सकता है। तिल के तेल में मौजूद लिग्नेंस एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रभाव प्रदर्शित करते हैं। इसके कारण यह शरीर में होने वाली इन्फ्लेमेशन और इससे संबंधित बीमारियां जैसे अर्थराइटिस को कम कर सकता है। नंबर इलेवन, अनिद्रा के लिए। अनिद्रा की समस्या से राहत पाने के उपाय के तौर पर तिल का तेल का उपयोग किया जा सकता है। आयुर्वेद में भी सालों से तिल का तेल को अनिद्रा दूर करने के लिए शिरोधरा चिकित्सा के रूप में इस्तेमाल किया जाता रहा है। रिसर्च के अनुसार यह प्रभाव मस्तिष्क में रक्त को सही तरह से प्रवाहित करके नींद को गुणवत्ता को बढ़ा सकता है। नंबर ट्वेल्व, त्वचा के लिए। तिल का तेल त्वचा से जुड़ी कई समस्याओं को कम करने में लाभकारी हो सकता है। तिल का तेल हीलिंग प्रॉपर्टीज प्रभावयुक्त होता है, जो घाव भरने में मदद कर सकता है। साथ ही तिल के तेल में टोकोफेरोल होता है, जो सूरज की अल्ट्रावायलेट किरणों से सुरक्षा प्रदान कर सकता है। इसके कारण सनबर्न संबंधी परेशानी को कम करने में मदद मिल सकती है। नंबर थर्टीन, बालों के स्वास्थ्य के लिए। तिल का तेल स्कैल्प को पर्याप्त पोषण प्रदान करने में मदद कर सकता है। तिल के तेल में एंटीबैक्टीरियल गुण होता है, जो जीवाणु को दूर करके स्कैल्प के संक्रमण से छुटकारा दिला सकता है। रूसी की समस्या दूर करने वाले अधिकतर उत्पाद एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल युक्त होते हैं। ऐसे में तिल के तेल में मौजूद एंटीबैक्टीरियल प्रभाव को रूसी की समस्या दूर करने में मददगार माना जा सकता है। सावधानी के तौर पर अब बात कर लेते हैं तिल के कुछ साइड इफ़ेक्ट यानी नुकसान के बारे में। कई बार तिल के तेल का उपयोग नुकसानदायक भी हो सकता है। इससे होने वाले नुकसान कुछ इस प्रकार हैं। संवेदनशील लोगों को तिल का तेल का उपयोग से एलर्जी हो सकती है। तिल के तेल में रक्तचाप का स्तर कम करने की क्षमता होती है। इस लिहाज से अगर कोई ब्लड शुगर कम करने वाली दवाओं का सेवन कर रहे हैं तो उन्हें इसका सेवन नहीं करना चाहिए। इससे ब्लड शुगर स्तर अधिक कम हो सकता है। तिल के तेल में कैलोरी अधिक होती है, जिस वजह से अधिक सेवन के कारण शरीर का वजन बढ़ सकता है। तिल के तेल से जुड़ी ये जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि ये जानकारी आगे तक पहुंच सके। और अगर आपने अभी तक Unique tadka को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इसी तरह की अच्छी अच्छी videos मिलती रहें। बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thanks for full watch and bye bye and take care all of you.